नमस्कार दोस्तों, मैं संजय आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो चलिए दोस्तों, आज बात करते हैं Software की परफॉर्मेंस के रिगार्डिंग। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Software का परफॉर्मेंस। तो सबसे पहले जिस स्टॉक की बात करूंगा वो स्टॉक है कोफोर्ज। अगर कोफोर्ज को यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर मैं पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे दिखाने वाला हूँ, क्योंकि मार्केट के अंदर जब ज़्यादा उथल पुथल होती है तो हमें टाइम फ्रेम ज़्यादा यूज़ करना है, यानी कि पंद्रह टाइम फ्रेम यूज़ करना है। अगर मार्केट आपका जैसे कि ट्रेंड वाइज चल रहा है तो वहाँ पर पाँच मिनट टाइम फ्रेम आप कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम आज जो बात करेंगे वो पंद्रह टाइम फ्रेम पे करेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा सेल का आपका कॉल जनरेट हुआ यहाँ से। अब आप चेक कर सकते हैं आपकी कंडीशंस। सबसे पहले कंडीशन, जब सेल कॉल जनरेट होगा तो येलो लाइन के नीचे सेल होना चाहिए, यानी कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं येलो कलर की जो लाइन होती है ये मार्केट का जोन डिटेक्ट करती है, यानी कि मार्केट किस जोन के अंदर ही है यह मार्केट का जोन डिटेक्ट करती है। तो यहाँ पर देखें तो इसके नीचे का जो जोन रहता है वो सेल जोन रहता है, इसके ऊपर का जो जोन रहता है वो बाय जोन रहता है। तो यहाँ पर देखिएगा आपका सेल जोन के अंदर सेल था और एडवांस स्मार्ट इंडिकेशन यहाँ पर देखिएगा तीन रेड थे जो कि मार्केट का वॉल्यूम दर्शाता है कि मार्केट में कितना वॉल्यूम बढ़ रहा है और कितना ओपन इंटरेस्ट बढ़ रहा है। वो यहाँ पर अगर तीन इंडिकेशन आपके रेड हैं तो इसका मतलब मार्केट का ओपन इंटरेस्ट और वॉल्यूम आपका डाउन साइड के अंदर है। और ऊपर देखिएगा आपका पाइवोट लेवल, पाइवोट लेवल की वैल्यू के नीचे मार्केट सेल होना चाहिए। इससे पता चलता है कि मार्केट का जो गिरावट का एरिया है वो कितना ज्यादा है। अब आप यहाँ पर देखिए शॉर्ट टर्म में भी मार्केट सेल था और यहाँ पर देखिए इंट्राडे मार्केट सेल था। शॉर्ट टर्म में अगर मार्केट सेल रहता है, यानी कि इंट्राडे में सेल है सही, साथ में अगर शॉर्ट टर्म में सेल हो और लॉन्ग टर्म में सेल हो, लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म में से अगर एक जगह भी सेल हो तो मतलब मार्केट सेकंड टारगेट डेफिनेटली देता है। और आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर तीनों टारगेट यहाँ मार्केट ने अचीव कर दिए हैं। लगभग यहाँ पर, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं एक सौ चौरानवे पॉइंट का आपको यहाँ पर टारगेट मिला। अब भाई यहाँ पर अगर सिंपल सा यहाँ पर हंड्रेड शेयर से भी अगर काम हुआ होता तो लगभग आपका प्रॉफिट जो रहता वो उन्नीस हजार चार सौ का समथिंग रहता, ठीक है। तो अगला स्टॉक देख लेते हैं, उसका नाम है ग्रासिम। अगर ग्रासिम की बात करूं, यहाँ देखिएगा यहाँ पर भी आपका बाय कॉल जनरेट हुआ। बाय कॉल जो जनरेट होता है वो येलो लाइन के ऊपर होना चाहिए। तीन इंडिकेशन आपके कम से कम ग्रीन होने चाहिए और पाइवोट लेवल की वैल्यू के ऊपर मार्केट बाय होना चाहिए। अब यहाँ देखिएगा शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म यहाँ पर देखिएगा बाय है, यानी कि मार्केट सेकंड टारगेट जाएगा। और आप चेक कर सकते हैं मार्केट ने सेकंड टारगेट आपका अचीव किया। इसके बाद भी मार्केट की जो चाल चल रही है वो आगे की है, यानी कि अब तक हम अगर चेक करें तो भी मार्केट यहाँ पर देखिएगा सत्रह पॉइंट का भी यहाँ पे मुनाफा हमें दे रहा है। अगला कॉल देखिएगा माइंड ट्री, यहाँ देखिएगा सेल कॉल आपका जनरेट हुआ और आप चेक कर सकते हैं मार्केट में सारी कंडीशनें आपकी फुलफिल थी और यहाँ पर भी देखिएगा आपको तीनों टारगेट यहाँ पर मिल चुके हैं। अगर देखिएगा H D F C, H D F C bank की अगर बात करूँ तो यहाँ पर देखिएगा आपका बाय कॉल जनरेट हुआ, सारी कंडीशन यहाँ पर भी फुलफिल थी और आपको देखिएगा फर्स्ट टारगेट मिल चुका है। और यहाँ पर कल हो सकता है मॉर्निंग में आपको सेकंड टारगेट भी इजीली मिल जाए।
H D F C life की अगर बात करूँ तो यहाँ पर ये कॉल देखिएगा आपका पाँच मिनट टाइम फ्रेम का कॉल है। यहाँ पर देखिएगा सेल कॉल आपका जनरेट हुआ, सारी कंडीशन यहाँ पर फुलफिल थी, यानी कि तीन की जगह अगर छह इंडिकेशन अगर फुलफिल रहते हैं तो इसका मतलब होता है कि काफ़ी ज़्यादा श्योरिटी बढ़ जाती है। और आप देखें यहाँ पर भी आपका सेकंड टारगेट आपको मिला। अगर देखिएगा आपका ICICI bank buy call generate हुआ, पाँच मिनट टाइम फ्रेम कॉल बता रहा हूँ, ये ये भी आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पर भी आपको सेकंड टारगेट तक इजीली मिल चुका है। तो इस तरह हम लोग अगर देखें तो भाई मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा उथल पुथल रही और मार्केट में काफ़ी ज़्यादा मुनाफा आज मिला। अगर आप चाहते हो कि Software को मैं लाइव देखूं, Software लाइव कैसा वर्क करता है, जो आप कॉल बता रहे हो वो लाइव में चलते हैं कि नहीं चलते हैं, ये अगर आप देखना चाहते हो तो ये रही हमारी कंपनी की वेबसाइट www.smarttradesystem.com। इस पर सिंपल सा आके यहाँ पर रिक्वेस्ट डेमो को ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ पर देखिएगा ये डेमो फॉर्म आपको फिलअप करना और सेंड मैसेज पर हमें क्लिक कर दीजिएगा। तो हम आपको लाइव मार्केट में आपको कॉल करेंगे, आपको लाइव डेमो दिखाया जाएगा और Software के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जाती है। तो लाइव डेमो एक बार जरूर देखें और जो भी आपके डाउट चल रहे हैं कि यार वाकई में मार्केट में पैसा बनता कि नहीं बनता, वो आप यहाँ पर लाइव चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अगर अच्छी लगे तो वीडियो जरूर लाइक कीजिएगा और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.